तो आप लोगों ने नोटिस किया क्या? YouTube काफ़ी ज़्यादा चेंज हो रहा है। अगर आप अपने होम फीड पे जाएं, सब्सक्रिप्शन फीड पे नहीं, तो आपको दिखेगा बहुत सारे छोटे क्रिएटर्स, स्पेशली अगर आपने एक या दो छोटे क्रिएटर्स के वीडियोस देख लिए हैं तो बात ही अलग है। आपको इतने ज़्यादा छोटे क्रिएटर्स अभी रिकमेंड होते नज़र आएंगे। गेम अभी पलट रहा है। YouTube खुद अभी एज अ प्लेटफॉर्म इवॉल्व हो रहा है एंड दो तीन इंटरेस्टिंग शिफ्ट्स मुझे नज़र आ रहे हैं which I feel are a very good opportunity आपके लिए, मेरे लिए on YouTube to open up a new world. YouTube सिर्फ पैसा बनाने में हेल्प नहीं करता, YouTube कम्युनिकेशन इंप्रूव करता है, आपका करियर इंप्रूव करता है। आप जब इंटरव्यूज़ देते हो उसमें भी अगर आप YouTube वीडियोस बनाते हो तो एक कॉन्फिडेंस अलग तरह का नज़र में आता है। All of those things actually help you out in a very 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 vast way. It's not just कि आपने AdSense से कितना पैसा बनाया या स्पॉन्सरशिप की डील कितनी बनाई। Things are are changing. तो अब एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट इसमें आ जाता है कि क्या एग्जैक्टली बदल रहा है। दो बड़ी चीज़ें बदल रही हैं। एक तो मैंने आपको बता ही दिया कि छोटे क्रिएटर्स रिकमेंड किए जा रहे हैं बहुत ज़्यादा, बट दूसरा अगर आप नोटिस करो, एक टाइम आया था स्पेशली विच वाज लाइक 2023 का सेकेंड हाफ और 2024 के पहले दो तीन महीने, जब एकदम तगड़ा फट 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 ऐसे तेज़ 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 तरार जो एडिट्स हैं वो वाले वीडियोस चल रहे थे, बिकॉज शॉर्ट्स का ज़माना था, Instagram का ज़माना था। बट अभी Instagram पे भी अगर आप देखें तो बहुत तेज़ तरार जो एडिटिंग है जहाँ पे उस तरह के वीडियोस उतने अभी नहीं चल रहे। बट मूविंग टूवर्ड्स YouTube अगर बात करें तो long form videos are making a comeback and बहुत से बड़े बड़े चैनल्स आपको देखने को मिलेंगे जो पिछले छः सात आठ महीने में स्टार्ट हुए हैं जो लॉन्ग फॉर्म वीडियोस कर रहे हैं। But not just that, the vibe of those videos is is very raw, right. उसमें एडिटिंग मिनिमल है, अगर उसमें उन्होंने कुछ चीज़ें इन्वॉल्व की हैं तो बी रोल लगा दिया, बट बी रोल खुद का लगा दिया, रॉयल्टी वाली स्टॉक फुटेज नहीं उन्होंने लगाई है। ये सारी चीज़ें काफ़ी काफ़ी अलग तरीके से अभी इवॉल्व कर रही हैं ऑन YouTube. सो दो बड़े चेंजेस, छोटे क्रिएटर्स के पास इक्वल चांस है अभी कंपेयर टू बिग क्रिएटर्स जिनके millions and millions of subscribers हैं। तो अगर आपके पास कुछ इंटरेस्टिंग है कहने को, अगर आपके पास कुछ वैल्यूएबल है शेयर करने को, now is the time, right. And then दूसरी चीज़ जो है कि अब आपको फ्लैशी एडिटिंग, क्योंकि एडिटर्स का भी कॉस्ट यार तीस हज़ार चालीस हज़ार per month, it's unsustainable. So वो अब वैसे ही चेंज हो गया है। तो अब आपको दस हज़ार अलग अलग आइटम्स नहीं चाहिए YouTube पे स्टार्ट करने के लिए अपना काम, right. So I think that's a big push कि अभी तीन महीने बाकी हैं साल में, ऑलमोस्ट तीन महीने बाकी हैं, ऐसा पकड़ते हैं, अभी अक्टूबर नवंबर और दिसंबर का महीना है। So start YouTube, right. And उसमें आप अपने लिए केडेंस स्टार्ट कर लें, No matter what you want to talk about, right, could be a vlog, could be आपका लाइफ, could be आपका डेली लाइफ, could be आपको स्पेसिफिक टॉपिक, आपको एक स्किल आता है, आपको कोई टॉपिक के बारे में ज़्यादा पता है, बिगिनर लेवल से थोड़ा ज़्यादा पता है, and you start teaching the beginners, right, even that works. But the point is consistently आप तीन महीने का एक चैलेंज ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। नहीं चैलेंज लेना कोई बात नहीं, अपने हिसाब से डालें। I am also noticing काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं बाय द वे जो हर वीक या वीक में दो बार तीन बार नहीं पब्लिश कर रहे हैं तो भी उनको रिकमेंडेशन मिल रहा है यूट्यूब से, तो भी उनके चैनल्स अच्छे ग्रो हो रहे हैं, उनको रेगुलरली व्यूज़ आ रहे हैं। So that's also a big big motivation कि अगर आपको नहीं पता है आप किस तरह के वीडियोस बनाना चाहते हैं, आप एक बनाएं, जब तक आप दूसरे को फिगर आउट करते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर दूसरा बनाए, फिर तीसरा बनाए, तो हर पंद्रह दिन में एक डाल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे भी क्रिएटर्स हैं जो महीने में मुश्किल से एक वीडियो डालते हैं, वो भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, just because those videos are relatively well planned and high editing वाली कॉस्ट नहीं है उनकी। सो एक्सप्लोर that. एक कम्प्लीटली नई जनरेशन यूट्यूब पे आ रही है and I think that's going to be very very amazing. आने वाले चार पाँच साल are going to be very interesting, specially with A I and ये सारा एंगल, एंड जिस तरह से अब कंटेंट इवॉल्व होता नज़र आ रहा है, क्वाइट एक्साइटिंग, क्वाइट एक्साइटिंग। मिलते हैं अगले अगले वीडियो में या आपके यूट्यूब चैनल पे, आपके youtube channel पे मिलूंगा। चाओ।